तो गाइज़ आज के इस वीडियो में हम कुछ conjunctions के बारे में बात करने वाले हैं। हम उनकी meaning के बारे में तो बात करेंगे ही, साथ में उनके कुछ एग्जांपल्स के बारे में भी बात करेंगे, ताकि जब आप उन्हें अपनी रियल लाइफ में यूज़ करो तो कोई प्रॉब्लम ना हो। So stay with me, my name is Nick and let's get going. तो गाइज़ हमारा फर्स्ट वर्ड है Although. Although इसका मतलब होता है यद्यपि, या फिर आप बोल सकते हैं हालांकि। लेकिन अगर इसे डीपली समझें तो इसका मतलब होता है कोई फैक्ट है, मतलब वो फैक्ट होने के बाद भी कुछ होता है, या फिर आप बोल सकते हैं ऐसा होने पर भी। For example, although he is nearly eighty, he is still very active. इसका मतलब ये है कि हालांकि वो लगभग 80 साल के हैं, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, बहुत ज़्यादा सक्रिय हैं। या फिर इसी सेंटेंस को आप इस तरह से भी ट्रांसलेट कर सकते हैं, लगभग 80 साल के होने के बाद भी वह अभी भी बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। एक और एग्जांपल है, although she is wearing warm clothes, she is shivering with cold. इसका मतलब यह है कि हालांकि उसने गर्म कपड़े पहने हुए हैं, लेकिन फिर भी वह ठंड से कांप रही है। या फिर इसी सेंटेंस को आप ऐसे भी बोल सकते हैं, गर्म कपड़े पहनने के बाद भी वह ठंड से कांप रही है। एक और एग्जाम्पल है, although I was very tired, I finish my work before going to bed. इसका मतलब ये है कि मैंने बहुत ज़्यादा थका हुआ होने के बाद भी अपना काम सोने से पहले ख़त्म किया। Although I was very tired, I finish my work before going to bed. तो हमारा नेक्स्ट वर्ड है Whereas. इसका मतलब होता है जबकि या फिर चूंकि। अगर इसे डीपली समझें तो इसका मतलब होता है जब हम दो सिचुएशंस के बारे में बात करते हैं, मतलब दो सिचुएशंस को आपस में कंपेयर करते हैं जो कि एक दूसरे से अलग होती हैं। तो चलिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं, आप एग्जांपल्स के थ्रू अच्छे से समझेंगे। For example, Tom is rich whereas Jack is poor. इसका मतलब ये है कि जो टॉम है वो अमीर है जबकि जैक पुअर है, गरीब है। एक और एग्जाम्पल है, she is crazy about chocolates whereas I don't like. इसका मतलब ये है कि वो चॉकलेट्स के लिए बहुत ज़्यादा दीवानी है, बहुत ज़्यादा पागल है, जबकि मुझे पसंद नहीं है। नेक्स्ट वन इज़ Plus. इसको आपने मैथ्स में बहुत बार सुना होगा, लेकिन आप इसे इंग्लिश में भी यूज़ कर सकते हैं, अपनी कॉन्वर्सेशन में भी यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है के अतिरिक्त या फिर के अलावा। लेकिन अगर इसे एज अ नाउन यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है किसी चीज़ का फ़ायदा या फिर किसी चीज़ का लाभ। For example, he is poor plus he is very generous. इसका मतलब ये है कि वह गरीब है और गरीब होने के अतिरिक्त या फिर गरीब होने के अलावा वो बहुत ज़्यादा दाता है, बहुत ज़्यादा उदार है। He is poor plus he is very generous. एक और एग्जाम्पल है, I love to enjoy party plus I get to spend time with my friends. इसका मतलब ये है कि मुझे पार्टी में मज़े करना पसंद है। यहाँ पर Plus यूज़ हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि पार्टी में मज़े करने के साथ-साथ मुझे अपने दोस्तों के साथ समय बिताना मिल जाता है। I love to enjoy party plus I get to spend time with my friends.
इसी वर्ड को एज अ नाउन कैसे यूज़ करते हैं अपने सेंटेंस में, तो चलिए इसके ऊपर कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। जैसे having a bike is my plus. इसका मतलब ये है कि मेरे पास बाइक होना मुझे इस चीज़ का फ़ायदा है, मतलब बाइक होने का मुझे एक फ़ायदा है या फिर मुझे एक लाभ है। मतलब जैसे मैं बाइक से इधर उधर कहीं जाता हूँ तो वो मेरा टाइम बचाती है, तो बाइक होना मेरे लिए एक प्लस है। एक और एग्जांपल है, knowing English would be a plus for you if you go to appear in interview. इसका मतलब ये है कि अगर आप इंटरव्यू देने जाओगे, इंग्लिश को जानना आपके लिए एक प्लस होगा, मतलब एक लाभ होगा या फिर एक फ़ायदा होगा। Next one is wherever. इसको हम इस सेंस में यूज़ करते हैं जैसे किसी जगह के बारे में बात करते हुए हम बोलते हैं जहाँ कहीं या फिर जहाँ या फिर कहीं भी। For example, we can go wherever you like. इसका मतलब ये है कि आप किसी से बोल रहे हो कि मतलब जहाँ कहीं भी आप जाना चाहते हो हम वहाँ जा सकते हैं। We can go wherever you like. एक और एग्जाम्पल है, I got to see bumpy roads in village wherever I went. इसका मतलब ये है कि जहाँ कहीं भी मैं गया मुझे गांव में उबड़ खाबड़ वाली रोड देखने के लिए मिली। I got to see bumpy roads in village wherever I went. एक और एग्जाम्पल है, wherever possible I search the key but I didn't get it. इसका मतलब ये है कि जहाँ तक संभव हो सकता था मैंने चाबी को ढूंढा लेकिन मुझे चाबी नहीं मिली। Wherever possible I search the key but I didn't get it. Next one is in case. इसको हम इस सेंस में यूज़ करते हैं, मतलब जैसे फ्यूचर में किसी चीज़ के होने की कुछ पॉसिबिलिटी है या फिर आप बोल सकते हैं जैसे कहीं कुछ हो ना जाए। जैसे एग्जांपल है, take an umbrella in case it rains. इसका मतलब यह है कि एक छाता ले लो कहीं बारिश ना हो जाए, मतलब फ्यूचर में पॉसिबिलिटी है कहीं बारिश ना हो जाए तो उससे बचने के लिए छाता ले लो। या फिर आप बोल सकते हैं बारिश होने की कुछ संभावना है तो उससे बचने के लिए छाता ले लो। एक और एग्जाम्पल है, hold his finger tenaciously in case he falls down. इसका मतलब यह है कि आप कहीं पर रोड पर एक बच्चे के साथ जा रहे हो तो आप किसी से बोल लो कि उसकी उंगली को टाइट से पकड़ लो कहीं वो गिर ना जाए। तो इसका मतलब यह है कि फ्यूचर में कुछ संभावना है कि बच्चा गिर भी सकता है, तो उससे बचने के लिए उसकी फिंगर को टाइट से पकड़ लो, आप ऐसा बोल रहे हो। एक और एग्जाम्पल है, put a water bottle with you in case you get thirsty at night. इसका मतलब ये है कि एक पानी की बोतल अपने साथ रख लो, कहीं ऐसा ना हो कि रात को आपको प्यास लगे, तो कुछ पॉसिबिलिटी है तो उससे बचने के लिए आप ऐसा बोल रहे हो कि एक पानी की बोतल अपने पास रख लो। Next one is most probably. जैसे अगर हम प्रोबेबली वर्ड को यूज़ करते हैं तो इसका मतलब तो ये होता है किसी चीज़ के होने की 50-50% चांसेस हैं। लेकिन अगर हम Most probably word अपनी सेंटेंस में यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है कुछ चीज़ होने की 70 टू 90% चांसेस हैं। तो चलिए एग्जांपल्स लेते हैं। जैसे Most probably it will rain at night. इसका मतलब ये है कि 70 टू 90 परसेंट चांसेस हैं कि रात को बारिश होगी। Most probably it will rain at night. एक और एग्जांपल है, most probably being your friend he will help you. इसका मतलब ये है कि तुम्हारा दोस्त होने के नाते 70 टू 90 परसेंट चांसेस हैं कि वह तुम्हारी मदद करेगा। मतलब आप किसी को बोल रहे हो, किसी को समझा रहे हो। नेक्स्ट वन इज़ Likewise. इसको हम इस सेंस में यूज़ करते हैं जब हमें बोलना हो ठीक उसी तरह या फिर ठीक वैसे ही। मतलब आप किसी चीज़ को या फिर किसी सिचुएशन को कंपेयर कर रहे हैं तो उस टाइम पर हम इसे बोलते हैं तो मतलब उसके जैसा। जैसे एग्जांपल है, her friend was wearing a black gown, she likewise felt like wearing that gown. इसका मतलब ये है कि यहाँ पर किसी लड़की के बारे में बात चल रही है कि उसकी जो दोस्त थी उसने एक ब्लैक गाउन पहना हुआ था, तो ठीक उसी तरह का गाउन पहनने का उसका भी मन किया। Her friend was wearing a black gown, she likewise felt like wearing that gown. एक और एग्जाम्पल है, I don't smoke and drink, I encourage others to do likewise. इसका मतलब यह है कि मैं सिगरेट नहीं पीता, मैं दारू नहीं पीता, तो मैं ऐसा ही करने के लिए दूसरों को एंकरेज करता हूँ, मतलब उनको बढ़ावा देता हूँ। So that's it guys for this video. I hope आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जरूर सीखने के लिए मिला होगा। तो गाइस आपने इस वीडियो से क्या नया सीखा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं एंड वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.